दोस्तों T20 क्रिकेट इतिहास का पहला मैच 17 फरवरी 2005 को ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के बीच खेला गया था और T20 क्रिकेट इतिहास का पहला शतक T20 world cup 2007 में क्रिस गेल ने 11 सितंबर 2007 को साउथ अफ्रीका के खिलाफ जोहानिसबर्ग के मैदान पर लगाया था और तब से अब तक T20 अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में कुल बहत्तर शतक लग चुके हैं, जिनमें से सात शतक भारतीय बल्लेबाजों ने लगाए हैं। भारतीय टीम के तीन बल्लेबाज अब तक T20 अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में शतक लगाने में कामयाब रहे। भारत की तरफ से पहला T20 शतक रोहित शर्मा ने 2 मई 2010 को साउथ अफ्रीका के खिलाफ लगाया था। तो चलिए दोस्तों, इस विडियो में आज हम आपको T20 अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में भारतीय बल्लेबाजों द्वारा लगाए गए पांच सबसे तेज शतकों के बारे में बताएंगे। दोस्तों, अगर आपने अभी तक इस विडियो को लाइक नहीं किया है तो इस विडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। रोहित शर्मा अट्ठावन बॉल बनाम वेस्टइंडीज। रोहित शर्मा ने 6 नवंबर 2018 को वेस्टइंडीज के खिलाफ खेले गए एक T20 मैच में लखनऊ के मैदान पर अट्ठावन गेंदों पर शतक जड़ा था और ये T20 अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में किसी भी भारतीय बल्लेबाज द्वारा लगाया गया पांचवा सबसे तेज शतक था। इस मैच में रोहित ने इकसठ गेंदों का सामना करते हुए नाबाद 111 रन की पारी खेली थी, जिसमें सात छक्के और आठ चौके भी शामिल थे। रोहित शर्मा छप्पन बॉल बनाम इंग्लैंड। भारतीय बल्लेबाजों की लिस्ट में T20 अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट का चौथा सबसे तेज शतक भी रोहित के ही बल्ले से निकला था। रोहित शर्मा ने 8 जुलाई 2018 को ब्रिस्टल के मैदान पर इंग्लैंड के खिलाफ छप्पन गेंदों पर शतक जड़ा था। इस मैच में रोहित शर्मा ने छप्पन गेंदों पर नाबाद 100 रन की पारी खेली थी। इसमें 11 चौके और 5 छक्के भी लगाए थे। के एल राहुल तिरपन बॉल बनाम इंग्लैंड। दोस्तों, के एल राहुल ने भारतीय टीम की तरफ से दो T20 शतक लगाए हैं और उन्होंने एक शतक 3 जुलाई 2018 को मैनचेस्टर के मैदान पर इंग्लैंड के खिलाफ लगाया था। इस शतक को लगाने में उन्होंने तिरपन गेंदों का सामना किया था, जो T20 अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में भारतीय बल्लेबाजों द्वारा लगाया गया तीसरा सबसे तेज शतक था। इस पारी में राहुल ने चौवन गेंदों का सामना करते हुए नाबाद 101 रन की पारी खेली थी, जिसमें 10 चौके और 5 छक्के भी शामिल थे। के एल राहुल छियालीस बॉल बनाम वेस्टइंडीज। के एल राहुल ने एक और शतक 27 अगस्त 2016 को लॉडरहिल के मैदान पर वेस्टइंडीज के खिलाफ लगाया था। इस शतक को लगाने में उन्होंने 46 गेंदों का सामना किया था। यह T20 क्रिकेट में भारतीय बल्लेबाजों द्वारा लगाया गया दूसरा सबसे तेज शतक था। इस मैच में राहुल ने इक्यावन गेंदों का सामना करते हुए 110 रन की पारी खेली थी, जिसमें 12 चौके और 5 छक्के भी शामिल थे। रोहित शर्मा 35 बॉल बनाम श्रीलंका। रोहित शर्मा द्वारा लगाया गया यह शतक न सिर्फ किसी भी भारतीय बल्लेबाज द्वारा लगाया गया सबसे तेज शतक था, बल्कि पूरे T20 क्रिकेट इतिहास का भी सबसे तेज शतक है। इंदौर के मैदान पर लगाया गया यह शतक रोहित शर्मा ने सिर्फ 35 गेंदों में लगाया था। इस पारी में रोहित ने 41 गेंदों का सामना करते हुए 118 रन की पारी खेली थी, जिसमें 12 चौके और 10 छक्के भी शामिल थे।